कुमार स्वामी के शपत ग्रहन में कौन सा इतिहास रचेंगे अखिलेश मायावती? कुमार स्वामी के शपत से बुआ बबुआ का इतिहासिक कनेक्शन क्या है? करनाटक में 23 मई को जेडियस नेता कुमार स्वामी बतौर सीम शपत लेंगे कुमार स्वामी का शपत ग्रहन समारोह 2019 लोकसभा चुनाव के लिए विपक्ष की मोर्चे बंदी की तौर पर देखा जा रहा है विपक्ष के कई बड़े नेता इसमें शामिल हो सकते हैं लेकिन इस दोरान कुछ ऐसा नजारा भी देखने को मिल सकता है जो की एतिहासिक होगा दरसल कुमार स्वामी के शपत ग्रहन समारोह में यूपी की सियासत के दो दिगज एसपी सुप्रिमो अखिलेश यादव और बीएसपी प्रमुख मायावती पहली बार एक मंच साझा करते दिख सकते हैं अखिलेश और मायावती ने अभी तक कुमार स्वामी के शपत ग्रहन में शामिल होने की पुष्टी भी करती है यानि साफ है कि दोनों नेता पहली बार एक मंच पर होंगे इससे पहले यूपी की गोरखपुर फूलपुर उपचुनाओ के दोरान दोनों पार्टियों ने गड़ बंधन कर सभी को चौंका दिया था और अब यहाँ दोनों का एक साथाना 2019 लोकसभा चुनाओ के लिए दोस्ती की बातों को बल देता है उपचुनाओ में जीत के बाद दोनों दलों के प्रमुखों ने आगामी लोकसभा चुनाओ में गड़ बंधन करने का एलान किया था इतना ही नहीं अखिलेश ने खुले तोर पर मायावती की तारीफ की थी नतीजों के बाद अखिलेश खुद उनसे मिलने भी गए थे आपको बता दें कि कुमार स्वामी के शपत ग्रहन समारों में विपक्षी पार्टियों के कई नेता शामिल होंगे कुमार स्वामी ने खुद सभी को नियोता दिया है बीते सोमवार को ही वे दिल्ली में राहूल गांधी और सोनिया गांधी को भी नियोता देने पहुँचे थे मिली जानकारी के मुताबिक शपत ग्रहन समारों में अखिलेश और मायवती के अलावा तेजस्वी यादव, कमल हसन, एमके स्टैलिन, अरविंद केजरिवाल, ममता बनर जी, चंदरबाबु नैडू, चंदरशेखर राओ के शामिल होने की संभावना है ऐसे में ये देखना दिल्चस्प होगा कि विपक्षे निताओं का ये जमावडा 2019 में क्या गुल खिलाता है, इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट